इस तरह का एक टैप लगा हो जिससे कि जो ज़्यादा पानी बन रहा हो, वाटर बन रहा हो, लिचिड बन रहा हो, उसे हम लोग निकाल कर जमा कर सके बोतल में और फिर आने वाले समय में इस निकलने वाला लिचिड का भी उपयोग करेंगे अपनी baagwani में। वहीं दूसरी ओर कम्पोस्ट बिन में इस तरह का सुराख ज़रूरी है, जो कि ऊपर में यदि आप कर लेते हैं तो जो इसके अंदर गर्मी या किसी भी तरह की बदबू आ रही है वो धीरे धीरे यहाँ से निकल जाती है। खास करके इसके अंदर में एयरेशन ज़रूरी है।
एक चीज़ और है, जैसे आपने बदबू का बताया कि बदबू से हम कैसे बच सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं। कुछ लोगों के आगे ये समस्या आती है कि उनके Kitchen Compost में कीड़े पड़ गए जो कि धीरे-धीरे बाहर भी आने लग गए। वो क्या समस्या, क्या गलती की वजह से होते हैं?
बदबू होने के लिए है कि यदि मगेट्स ज़्यादा बना, हमें सौ मगेट्स चाहिए और यदि हज़ार, दो हज़ार, दस हज़ार मगेट्स इसके अंदर बनने लगे तो वो सारे यहाँ पर बदबू पैदा करेगी और वो फ्लूइड का यदि कंट्रोल कर दिया, पानी आपने निकाल दिया तो ये कंसंट्रेट हो जाएगा।
दोस्तों, अगर आप गार्डनिंग करते हैं तो मुझे यकीन है कि आप Kitchen Compost भी तैयार करते होंगे, लेकिन चैलेंजेस भी आपके सामने आते हैं। बहुत लोगों का कहना होता है कि जब भी वो Kitchen Compost बनाते हैं तो बहुत ज़्यादा स्मेल आती है या फिर मगेट्स यानी कीड़े बहुत ज़्यादा हो जाते हैं जो कि हमारे, अ, जो कम्पोस्ट बिन है उससे बाहर आने लग जाते हैं, या किसी-किसी को इसका प्रॉपर जो सही तरीका, आसान तरीका होता है उसकी ही जानकारी नहीं होती है। तो आज हम आ गए हैं kitchen gardening expert Praveen Mishra ji के पास, जो बहुत सारे लोगों को किचन गार्डनिंग करने की ट्रेनिंग भी देते हैं और आज हम उनसे सीखने वाले हैं Kitchen Compost तैयार करने की सबसे आसान विधि, जिसमें आपको बहुत ज़्यादा स्मेल भी नहीं आएगी, जो कीड़ों की समस्या है वो भी आपको नहीं होगी। तो ज़्यादा देरी ना करते हुए मिलते हैं प्रवीण जी से। इससे पहले यदि अभी तक आपने अपने YouTube channel unique farming को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन भी दबाएं ताकि आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। नमस्कार सर, तो आज हम फिर से आपके पास आ गए हैं गार्डनिंग को आसान बनाने के लिए।
नमस्कार मैम, बहुत धन्यवाद आने के लिए, बहुत धन्यवाद।
जी बिल्कुल सर, गार्डनिंग में जो इस समय शहरों की जो baagwani है उसमें अहम रोल एक Kitchen Compost निभा रहा है, जो बहुत आसान बना रहा है, लेकिन बहुत से लोगों को Kitchen Compost तैयार करने में ही दिक्कत का सामना करना पड़ता है। तो आज सर उसका सॉल्यूशन हमें चाहिए।
हाँ, ये ज़रूरी है कि कंपोस्टिंग को आसान बनाया जाए, खास करके जो घर से निकलने वाला कचरा है इसे अच्छे किस्म का कम्पोस्ट में बदलन बदलना बहुत ज़रूरी है।
जी।
और बहुत सारे लोग इसकी जानकारी नहीं रखते हैं, तो शुरुआत तो करते हैं पर वो कुछ दिन के बाद मायूस हो जाते हैं जब उसका स्ट्रगल और चैलेंज बढ़ जाता है। तो हम लोग आज के इस वीडियो में इन्हीं टॉपिक पर कुछ बातचीत करेंगे।
तो हम शुरू कर लेते हैं सर कि हम किस तरीके से बनाएंगे।
जी जी, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
हम्म।
सम्मानित नागरिकों नमस्कार, मैं प्रवीण मिश्रा पुनः उपस्थित हो गया हूँ Unique Farming चैनल पर और आज बातचीत चलेगी कि घर में आसान तरीके से खाद, कम्पोस्ट, किचन वेस्ट का किस तरह से हम लोग बना सकते हैं। सबसे पहले ज़रूरी है कि आपके घर से निकलने वाला जो कचरा है, इस कचरे को आसान सोर्स समझना कि ये आने वाले समय में खास करके गार्डनिंग के लिए उत्तम किस्म का खाद है और आपके घर की बगिया के लिए आपको कम बजट की गार्डनिंग के लिए प्रेरित भी करता है। इस कड़ी में कुछ एक तकनीक है, उस तकनीक को हम बारी-बारी से आप तक पहुंचाने का प्रयास कर रहे हैं। तो आज आइए शुरू करते हैं। कंपोस्टिंग की जब बात हो रही है तो सबसे पहले जानना ज़रूरी है कि हमारे पास एक कम्पोस्ट बिन का होना ज़रूरी है। कम्पोस्ट बिन बहुत ज़्यादा बड़ा भी ना हो और बिल्कुल छोटा भी ना हो, एक बीच बीच साइज का 40-50 लीटर तक का इस तरह का कम्पोस्ट बिन आप ले सकते हैं, बना सकते हैं या ऑनलाइन भी सर्च करके मंगा सकते हैं। कम्पोस्ट बिन में ये ध्यान रखना ज़रूरी है कि इस तरह का एक टैप लगा हो जिससे कि जो ज़्यादा पानी बन रहा हो, वाटर बन रहा हो, लिक्विड बन रहा हो, उसे हम लोग निकाल कर जमा कर सके बोतल में और फिर आने वाले समय में इस निकलने वाला लिक्विड का भी उपयोग करेंगे अपनी baagwani में बायो फर्टिलाइज़र के तरह का, जो कि आगे आने वाले वीडियो में आप देखेंगे। वहीं दूसरी ओर कम्पोस्ट बिन में इस तरह का सुराख ज़रूरी है, जो कि ऊपर में यदि आप कर लेते हैं तो जो इसके अंदर गर्मी या किसी भी तरह की बदबू आ रही है वो धीरे-धीरे यहाँ से निकल जाती है। खास करके इसके अंदर में एयरेशन ज़रूरी है, तो इसके लिए हम लोगों ने यहाँ सुराख रखा है प्रोविज़न। और सुराख को इस तरह से रखते हैं जिससे कि बारिश के समय में ऊपर से लगने वाली जो बारिश का पानी है वो इस बिन के अंदर ना जाए। वरना यदि आपके पास कोई कैनोपी है जहाँ पर आप ऊपर से ढका हुआ है तो इस जगह में भी आप सुराख प्रत्येक छः छः इंच के दूरी पर कर सकते हैं। तो यहाँ तो बात हो गई कि कम्पोस्ट बिन का। वहीं दूसरी ओर हम लोग अब बात करते हैं इस पूरी प्रक्रिया को एक साथ जोड़ने का, और कड़ी से कड़ी जब आप देखेंगे तो baagwani आसान हो जाएगी। कंपोस्टिंग में सबसे पहली प्रक्रिया ये होगी कि आपके कंटेनर में इस तरह का कोकोपीट अच्छे से धोकर और हल्का भुरभुरा करके इनको शामिल करना है। जो भी कोकोपीट है इसे यदि आप पहले से ही धोकर अच्छे से सुखा कर रखेंगे और ये ब्लैक कलर में इस तरह का कन्वर्ट होने लगेगा तो ये काफ़ी अच्छा भी रहेगा, खास करके कंपोस्टिंग के प्रक्रिया में ये सहायक भी होगा। इस बिन के अंदर में लगभग एक से दो इंच तक इस तरह का कोकोपीट का डाला जाना ज़रूरी है। कोकोपीट एक से दो इंच जब आप डाल देते हैं तो नीचे में एक वाटर लेयर तैयार हो जाता है और नीचे एक्सीलेट करने के लिए खास करके घरेलू कचरे को ये बहुत ही ज़रूरी होता है कि एक मिनिमम मॉइस्चर दस परसेंट तक इसमें मेंटेन होती रहे और बनी रहे। इसके साथ साथ अब कंपोस्टिंग की जर्नी शुरू होती है। इस प्रक्रिया में हम लोग यहाँ बात करते हैं कि जो भी घर से निकलने वाला कचरा है, इस कचरे को सबसे पहले समझने की ज़रूरत है। घर से निकलने वाले कचरे में हम लोग देखते हैं कि हमारे घर की जो प्रैक्टिस होती है उसमें अमूमन लोग बड़े-बड़े टुकड़ों में जो कचरा है उसको निकाल कर अपने बिन में डाल देते हैं। हमारी यहाँ पर एक सलाह होती है कि यदि आप छोटे-छोटे टुकड़ों में इनको कन्वर्ट कर देंगे तो आपकी कंपोस्टिंग सुचारू रूप से आसान तरीके से बनने लगेगी, चलने लगेगी। इस तरह से जो आपने किचन में जमा किया है उसे बिन में आप डाल सकते हैं। जो भी आपके पास कंपोस्टिंग के लिए आ रहे हैं उनमें ये जानकारी के लिए ज़रूरी होगा कि आपने जब छोटे-छोटे टुकड़ों को डाल दिया तो अब आपको डालना है जो कचरा है, इस कचरे का एक से पाँच प्रतिशत तक कोकोपीट का इस तरह से बुरादा डालना है। नीचे एक लेयर कोकोपीट है, फिर हमने ग्रीन कचरा डाला है जिसमें फल और सब्जियों के छिलके शामिल हो सकते हैं। और अब जो कचरा है इस कचरे का एक से पाँच प्रतिशत तक ब्राउन फॉर्म में हम लोग यहाँ पर इसे एक्सीलेट करने के लिए ऊपर से कोकोपीट का छिड़काव कर रहे हैं, जो कि आसानी से है। इसके साथ साथ अब हम लोग डालते हैं वेस्ट डिकम्पोज़र।
डब्ल्यूडीसी। यदि वेस्ट डिकम्पोजर नहीं है तो आप गुड़ का पानी भी शामिल कर सकते हैं। गुड़ का पानी बनाने के लिए ज़रूरी होगा कि एक लीटर पानी में 100 से 200 ग्राम तक गुड़ डालकर ओवरनाइट छोड़ दीजिए। सुबह छान कर इस तरह से बोतल में जमा कर लीजिए और अब इस पानी को या तो गुड़ का पानी या तो वेस्ट डिकम्पोजर, दोनों में से कोई एक, जो भी आपने कचरा डाला है इस कचरे के ऊपर में एक से पाँच प्रतिशत तक छिड़काव कर सकते हैं। छिड़काव करने के बाद ज़रूरी होगा कि आप इस कचरे को थोड़ा मिक्स कर दीजिए। जो कोकोपीट आपने शामिल किया है इस दोनों को मिक्स कर देंगे तो कचरे, ग्रीन कचरे में ब्राउन फॉर्म में भी ये एक्सीलेट होने के लिए ज़रूरी हो जाएगा और यहाँ उपलब्ध भी हो जाएगा, माइक्रोबियल एक्टिविटी शुरू हो जाएगी। इसके साथ साथ अब हम लोग इस कचरे के बिन को ढक देते हैं। कचरे बिन को ढककर इस ऐसी जगह में इसका प्लेसमेंट ज़रूरी है जहाँ पर बहुत ज़्यादा धूप ना लगे और ठंड के दिनों में भी ऐसे जगह में रखेंगे जहाँ हल्की गुनगुनी धूप मिल जाए। बिल्कुल ठंड जगह में यदि आप ठंड के दिन में रख देंगे तो भी कंपोस्टिंग अच्छे से नहीं बनेगी और बिल्कुल साइलेंट पड़ा रहेगा। बारिश के मौसम में एक ऐसी जगह होना चाहिए जहाँ पर ऊपर कैनोपी और डायरेक्ट पानी किसी भी तरह का इस कम्पोस्ट बिन के अंदर ना जाए, ये ध्यान रखेंगे। कंपोस्टिंग की तो ये शुरुआत हो गई और इसी तरह से आप जो भी घर का कचरा है धीरे-धीरे करके अपने कंपोस्ट बिन में डालते रहेंगे और धीरे-धीरे उनको गुड़ाई करते हुए इस पूरे ऊपर तक की सुराख तक आप भरते रहेंगे, चलाते रहेंगे। कंपोस्टिंग करने के दौरान ये ज़रूरत है कि जो आपके ग्रीन कचरा है उस कचरे को डाला, फिर कोकोपीट डाला, फिर गुड़ का पानी या डब्ल्यूडीसी में से कोई एक डाला और धीरे-धीरे भरते हुए इस सुराख तक भर देना है। अब यहाँ पर शुरू होती है इसे समझने की प्रक्रिया, जो कि यदि एक बार आपका कचरे का बिन यहाँ तक भर गया और दो चार दिन के बाद ये घट गया, यहाँ तक कम हो गया, एडजस्ट हो गया, बैठ गया, तो अब नया इसमें कोई ग्रीन पील ऑफ डालने की ज़रूरत नहीं है। यदि आप नया पील ऑफ डालते रहेंगे तो ये घटता रहेगा, नया डलता रहेगा। कंपोस्ट के फॉर्म में आपके हाथ कुछ नहीं आएगा, बस कचरा इसके अंदर एडजस्ट होता रहेगा और लंबे समय तक ये प्रक्रिया चलती रहेगी। वहीं दूसरी ओर हम लोग ये चाहते हैं कि आपके गार्डन में होने वाला जो खर्च है वो कम हो सके। इस लिहाज से यदि हम बात करें तो यहाँ ज़रूरी होगा कि कंपोस्ट बिन यदि आपका कचरा प्रोड्यूस करने लगा, कचरे का खाद प्रोड्यूस करने लगा, तो समझिए कि आपकी baagwani की जर्नी आसान हो जाएगी और खर्च भी घट जाएगा, खाद में होने वाला खर्च घट जाएगा। तो आपका दो से तीन महीने के बाद ये बिन आराम से बनकर खाद में बदल जाएगा और फिर इस ये बिन खाली हो जाएगा। अब ये बात करना भी ज़रूरी है कि यदि चार लोगों की फैमिली है तो आपके पास यदि तीन बिन हो तो आपके घर के कचरे का मैनेजमेंट बिल्कुल आसान और अच्छे तरीके से होने लगेगा और बिल्कुल स्ट्रेस फ्री भी हो जाएगा।
सर, जैसे कि आपने बताया कि हमने कचरा डालना शुरू किया और कचरा डालते डालते, क्योंकि दो लोगों की फैमिली है या चार लोगों की फैमिली है, कचरा बहुत थोड़ा होता है इतना ही, तो उसको भरते भरते ही हमें एक महीना लग गया। तो वो एक महीने में भरी तो बनेगी कितने दिनों में?
ठीक है। हाँ, जब भर गया, जैसे रेगुलर आप भर रहे हैं, आज भर रहे हैं, कल भर रहे हैं, परसों भर रहे हैं, तो बिना ब्रेक किया हुआ यदि आप भर रहे हैं, एक महीना भी लग रहा है, इस जगह से जब भर जाएगा, यहाँ से साठ, सत्तर, अस्सी दिन में मौसम के अनुसार बन जाएगा, मैक्सिमम नाइन्टी डेज़ तक ये बन जाएगा।
हम्म। हम्म। ठीक है।
लेकिन मान लीजिए आप आधा भरा आपने और बीच में कहीं छुट्टियों में बाहर चले गए पंद्रह दिनों तक, तो बाहर वापस आने के बाद फिर इस बिन में नहीं डालना है।
हम्म।
ठीक है।
इस बिन में जितना भर गया ये कंपोस्टिंग में छोड़ देना है, नया बिन फिर तैयार करना है, उससे फिर नई प्रक्रिया को तैयार करेंगे।
एक चीज़ और बताते हैं लोग कि जब भी आपका कम्पोस्ट बना है तो बीच में उसे किसी डंडे की मदद से चलाते रहें।
हाँ, गुड़ाई कर सकते हैं। तो हम लोग का ये तरीका होता है, जब भी कुछ मिला रहे हैं, मिक्स कर रहे हैं, जैसे नया कचरा डाल रहे हैं वहाँ पर, और पूरा भरने के बाद भी जब ये बैठ रहा है, कम हो रहा है, तो बीच बीच में गुड़ाई कर सकते हैं।
हम्म।
गुड़ाई करने के बाद यदि बहुत हॉट समर डेज है तो गुड़ का पानी या वेस्ट डिकम्पोजर को बढ़ा देंगे, थोड़ा डालेंगे, ड्राई अप ना हो जाए। और यदि बारिश का दिन है तो इस कोकोपीट की मात्रा को बढ़ा देंगे, जिससे कि वाटर कंटेंट ज़्यादा बन रहा है तो वो एडजस्ट हो जाए। इसमें जो चैलेंज है, खास करके जो चुनौती है, उन पर भी बात करना ज़रूरी है। इन चुनौतियों को यदि आप समझ लेते हैं और उन्हें हैंडल करने का तरीका समझ लेते हैं तो खाद बनाना आसान हो जाएगा, कंपोस्टिंग करना आसान हो जाएगा। चुनौतियाँ शुरू होती है जानकारी के अभाव में, खास करके domestic waste management and composting की जब हम बात करें तो यहाँ पर हमारे पास साधन सीमित है और यहाँ आसपास का पड़ोस का माहौल भी है, तो उन पड़ोस के माहौल तक आपके कंपोस्टिंग की दुर्गंध न पहुँचे, इसके लिए कुछ एक बात करना ज़रूरी होगा। जैसे कि कम्पोस्ट बिन सुचारू रूप से चले, इसके लिए ज़रूरी होगा कि जो भी कचरा हमने यहाँ जमा किया है उसमें लगने वाला मगेट्स कंसंट्रेट हो जाए उस जगह में। मगेट्स को खाने के लिए स्टफ़ मिले और वो खाए और डिकम्पोज कर दे। मगेट्स ज़्यादा बनने का कारण है कि ज़्यादा अंदर पानी बन रहा है, तो वाटर कंटेंट रिलीज़ करने वाले जो भी आपके पास पील ऑफ हैं, कचरे का छिलका है, वो सारा आप कोशिश करेंगे छोटे छोटे टुकड़ों में बदल दें। वहीं दूसरी ओर यदि आपके पास कम्पोस्ट बिन में पानी बन रहा है तो इस जगह से पानी निकाल कर नए बोतल में 80% तक भर कर आप पानी को निकाल कर रख दें और उस पानी में के बोतल में एक डेट लिख दें। डेट लिखने के बाद इसे रूम टेम्परेचर या सेमी शेड एरिया में रखें और दो महीने के बाद इस पानी का आप उपयोग कर सकते हैं एज ए बायो फर्टिलाइज़र। 10 से 15 एम एल अपने नॉर्मल पानी में मिलाकर अपने पौधों में, पुराने और इस्टेब्लिश पौधों में दे सकते हैं। इसके बाद और जो चैलेंज है उसमें आता है कि जो इसमें बदबू होने वाली चीज़ें आती है। बदबू होने के लिए है कि यदि मगेट्स ज़्यादा बना, हमें 100 मगेट्स चाहिए और यदि हज़ार, दो हज़ार, दस हज़ार मगेट्स इसके अंदर बनने लगे तो वो सारे यहाँ पर बदबू पैदा करेगी और वो फ्लूइड का यदि कंट्रोल कर दिया, पानी आपने निकाल दिया तो ये कंसंट्रेट हो जाएगा। वहीं गर्मी, इसके अंदर होने वाली जो गर्म है, गर्माहट है, इसे भी कम करना ज़रूरी है। तो आपको क्या करना है कि एक इस तरह का यहाँ तक ढकने वाला कोई मॉस्किटो नेट लेना है और उस मॉस्किटो नेट या कोई कपड़ा लेना है, जालीदार कोई कपड़ा हो, और सबसे पहले इस कपड़े को यहाँ से उड़ा दीजिए। उड़ाने के बाद इस ढक्कन को रात्रिकालीन इस तरह से खुला छोड़ दीजिए। मॉर्निंग में फिर आप ऐसे बंद कर सकते हैं और जैसे आप ऐसा करेंगे देखेंगे कि अंदर में ये कंसंट्रेट हो गया है और धीरे-धीरे आपकी खाद बननी शुरू हो गई है। कुछ और एक बातचीत ज़रूरी है, क्योंकि जब कंपोस्टिंग की बात हो रही है तो जो लोगों की प्रैक्टिस है उन प्रैक्टिस पर बात करते हैं। कम्पोस्ट बिन में मिट्टी ना डालें, कम्पोस्ट बिन में गत्ते का टुकड़ा ना डालें, कम्पोस्ट बिन में आ, कोशिश करें कि प्याज और लहसुन के छिलके भी न डालें। कम्पोस्ट बिन में बड़े टुकड़े वाले जितने भी फल हैं जो कि देर से डिकम्पोज हो सकते हैं उनको भी डालने से बचें। और यदि आप ऐसा करते हैं तो आपकी कंपोस्टिंग आसान होगी। अब यहाँ बात आ रही है कि आप न डालें तो क्या करें। यदि आप डालते हैं तो आपकी कंपोस्टिंग लंबे समय में जाकर बनेगी, यदि हो सके तो ये छः महीना एक साल में जाकर बनेगी, खाद में बदलेगी। वहीं दूसरी ओर यदि आप न डालकर ऐसा ही कोई बिन नया तैयार करते हैं और उनमें जो देर से डिकम्पोज होने वाली चीज़ें हैं उनको डालते हैं तो आपकी वो कंपोस्ट अलग से बननी शुरू हो जाएगी और वो आपका एक सिस्टम तैयार हो जाएगा।
सबसे ज़्यादा लोग ज़्यादातर गत्ते को, कागज़ को इस्तेमाल करते हैं, लेकिन आपने उसको बिल्कुल परहेज़ किया है, वो कैसे सर?
हाँ देखिए, गत्ते का इस ग्रीन पीलॉफ के साथ एडजस्ट नहीं होगा और हमें यहाँ माइक्रोबियल एक्टिविटीज़ चाहिए, मगेट्स को ज़्यादा हीट ना लगे।
हम्म। ठीक है।
वहाँ पर यदि आप गत्ता डाल रहे हैं तो हीट जनरेट होगा और वो हीट जनरेट होने से मगेट को डिस्टर्बेंस होगी।
ठीक है।
तो वहाँ क्या होगा कि या तो ज़्यादा मगेट्स अचानक से बन जाएंगे और प्री मैच्योर होकर वो जल्दी लार्वा उनका अंडे में अंडे से लार्वा बन जाएगा, तो वहाँ क्या होगा ना, एक हडल पैदा हो जाएगा।
हम्म।
हमें 100-200 मगेट्स चाहिए उसको डिकम्पोज करने के लिए, हज़ार दो हज़ार हो जाएगा तो वहाँ बदबू फैलेगी।
ठीक है, मुझे लगता है कि Kitchen Compost से संबंधित जितनी भी जानकारी हो सकती थी वो आपने दे दी है। मुझे जितने सवालों के जवाब चाहिए थे मैंने ले लिए, लेकिन आपके माइंड में कोई ऐसा चीज़ रह गई है जो आपको चाहिए, आप पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिए। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।